आपके साथ दीपक बदोरिया पॉलिटिकल पार्टियों को गड़बड़ी की आश्रंका है और विपक्षी दलों की जान EVM मशीन में ही अठके हुई है यही बचा है कि कॉंग्रीस और BSP समयच सभी दलों के नेता और कारिकरता दिन रात स्ट्रोंग रूम की पहरेदारी कर रही हैं कराके की सरदी में भी व अवजुद स्ट्रोंग रूम के बहार पर्सनल सिक्योर्टी गार्ड तैनात करने की आखिर जरूरत के ओपड़ गई इसी पर चर्चा करें उससे पहले देखरेदारी कहीं कारकरता तीन शिप्टों में रख रही निगरानी कहीं पर्सनल सिक्योर्टी गार्ड को सौपी जिम्मेदारी आखर काउंट्रिंग से पहले सियासी पार्टियों को किस का सता रहा है डर प्रत्याशी दिन रात क्यों काट रहे स्टॉंग रूम के चक्कर जी हां मद्ध प्रदेश में बिधान सिबा चुनाओ के नतीजों का समय जैसे जैसे नस्दीक आता जा रहा है वैसे वैसे ही प्रत्याशों की धर्कने पढ़ती जा रही है वहीं वोटिंग के बाद नतीजों से पहले ईवियम पर स्यासी खमासान है बाराघाट में पोस्टल वैलिट के कथिच छेटछाण का मामला सामने आने के बाद प्रदेश भर में कॉंग्रिस प्रत्याशी डरे सहमें हुए है आलम यह है कि प्रदेश भर में ईवियम और स्टॉंग रूम की सुरक्षा के लिए कॉंग्रिस कारिकरता और प्रत्याशी सर्द रातों में भी जाक कर लकातार ईवियम के स्टॉंग रूम की पहरेदारी कर रही है कहीं निजी सुरक्षा कर्मी हाइर किये गए हैं तो कहीं कारिकरताओं की शिफ्टों में ड्यूटी लगाई गई है इतना ही नहीं पीसे से चीफ कमलनाथ ने भी कारिकरताओं से स्टॉंग रूम के बाहर मुस्तेयत और चोकन रहने के अपील की साथ ही कारिकरताओं को हर विधानसवाश्यत्र में 3 दिसंबर तक 24 घंटी एवियम की निगरानी की निर्देश दिये गए हैं खंडबा में एक कॉंगरिस प्रत्याश्यत्र ने एवियम की सुरक्षा के लिए 6 सिकॉर्टी गार तक तैनात किया है तो इन दौर की सबसे होट सी पानी जा रही विधानसवाश्यत्र क्रिवांक एक के कॉंगरिस प्रत्याश्यत्र संजय शुकला ने पारजी के इवियम की पहरेदारी कर रही हैं सभी कारकरताओं के खाने बीने की वहीं पर रुकने की बी इंतिजा में खुद कॉंगरिस 85 संजय शुकला ने कलेक्टेट में रिटर्निंग ऑफीसर से मुलाकात करके पोस्टर पैलिट के बारे में जौनकारी ली इस दोरान उन्होंने आ बड़वानी में स्टॉंग रूम का नेरिक्षण करने पहुंची पूर्व ग्रहमंत्री बाला बच्चन ने कहा है कि बीजेपी एवियम मशीनों के साथ कोई छेड़ छाड़ कर कारकरताओं के मेहनत पर पानी ना फेर सके इसलिए 18 नवमर से ही हम स्टॉंग रूम की चौक कि सामने आए हैं चाय बाला घाट की बात कर ली जाए इससे पहले खंडवा की बात कर ली जाए या अंच्छेत्रों की बात कर ली जाए तो उसके बाद कहीं ना कहीं जो विपक्ष होता है विपक्ष इसको लेकर बहुत जादा सतकता बरता है और अपने कारे करता हो और रा नहीं हो जैसे बाला गाट में होई है अभी और इन पास्ट होती आई है उस तरीकी गटनाओं से पस्टनी के लिए हमारे नेता मनुसुकला जी ने निकरानी के लिए में उठाया हुआ है केमरे बंद हो गए है या लाइट चली गई या इस्टार रूम खुलवाया गया तो यहां जब हम इतना समय हम जब बाहर भी देते हैं या पार्टियों के लिए तो कम से कम चार दिन पांच दिन यहां भी अगर बेड़ जाएंगे हमारे सामने सब चीजें हैं प्रसाशन पर भी हमें भरोसा है चुनाय वायोग पर भरोसा है इसके बावजूद भी हमारे प्रत्याशी की तरफ से कहा गया है कि भी वहां आपको निगरानी रखनी है अगर देखा जाये तो कहीं ना कहीं अगर पूरू की घटनाओं को ध्यान में रखते हुए जिस प्रकार से घटना घटित हुए है बालाखाट की बात कर ले जाए या अन्नी की बात के ले जाए तो उसकी निगरानी करने के लिए यहाँ पर विपक्श है वो हमेशा यहाँ रहा है दोजार अट क्ठार की यहाँ पर जो निगरानी की जाती है पानसेमल और राचपर उधान सावाच्चे ए एवियम मशीन से जहां पर रखी है एस्टागरूम में वहां तक मैंने जाके देखा है चेक किया है मैंने और बाकी जो हमारे लोग भी यहां पर बेटे हैं तो सब जगसारी चीज़े सब ठीक ठाके देखा है चेक किया है एक तरफ कॉंगरेस बीज़ेपी पर एवियम में गरबडिक आरूप लगा रही है तो दूसरी तरफ बीज़ेपी का कहाना है कि कॉंगरेस पाथी अपनी हार का ठीक राएवियम पर फोलना चार रही है यह कॉंगरेस का नेचर है जब भी वह हालती है तो कहीं अधिकारियों पर तो कहीं EBM पर अपना प्रस्टिशन निकालती है। कर रही है तो कभी चुनाव आयो, कभी अधिकारी और कभी EVM पर कॉंग्रेस को जवाद दिना चाहिए कि जब करनाटक जीती है तब EVM करोना क्यों नीर होती है। की तरह स्तरी चाक चोवन सुरक्षा विवस्ता के बावजूद, पॉलिटिकल पार्ची को सिस्टम पर भरोसा नहीं है। Bureau Reports, Swaraj Express खुद प्रत्याशी बैठ रहे हैं। इतना भरोसा होना चाहिए कि बिलकुल भी खतम हो चुका है। और कमाल की बात यह है कि यहां पर आपको भरोसा नहीं है और चत्तरसगाड में भरोसा है। इतना क्यों देखने को मिलगा है। आखर क्यों हम मेरा विष्वास शासन प्रशासन और मशीनरी से पूरा हुट चुका है। देखे दिपर जी पिछले 20 वर्सों से भारती जन्ता भारती संता सीन है। और सारे अधिकारी कर्मचारी नहीं प्रसाशनिक अधिकादी है। जिनके माध्यव से पूरी निर्वाचन प्रक्रिया संपादित की जाती है। और निष्चित रूप से आप देख रहें भी मध्यपदेश नहीं वरनी देश के कई हिस्तों से इवियम को लेका था इस प्रकार के प्रस्ण आते है। और इस प्रक्रिया से अधिनी या critically और अभी में को क्माध्य आत्स नाव को लड़ाई पर और उसके बीच में इतने लंबा जो अन्तराल हो चुका है। इतने बड़े अंत्राल के बीच में किसी प्रकार का संसे होना एक मार्डर में सुझता हो चाहे भार्तिय जन्ता पॉलिटी हो चाहे कॉई वीस आधि कोई निरवाचल हो निस्पक्ष हो इस कि लेकर कभी संधेrh प्रिश्शन नले हुगा है अभी इंडियम का सवाल है तो इवियम का तो धिपक जी इतिहासी देखे आज कि जब से ये इवियम इस मिर्वाचन प्रक्रिया का भाग बनी है तब से ये संदेय के घेरे में है और हिंदूस्तान में तो सबसे पहले जब भारती जन्ता पाइटी के सिसनेता सुप्रमणनियम जी इस पर परश्ण चीन लगाया था तब इसे इवियम पूरी तरह से संदेय के घेरे में चलती है उस पर हमेसा इस पकार का वाग परश्ण वंता रहा है वहमने देखा है पूरी दुनिया के अंदर जो विक्सिते समझीने कहते हैं विक्सितेसों ले इवियम को इवियम परश्ण नहीं चलती है वहां के लोग कैश में जादा बिलीब करते हो रेटियम काड़ करते हैं हम लोग बहुत आगे वहां की लोगतांतरिक विवस्ता पने आगे लोगतांतरिक विवस्ता में इन्फ्राइस्ट्क्रा बहुत आंतर है वो हमारे पास है हम दुनिया में सबसे बड़े रियो साथ चलते औरन वी इसी को परहज नहीं है ठीक है वाप कह रहे हैं तुम्हान ने रहे बनना एस्टूनिया एक ऐसा देश है जहां पर सब सर पहले डिजिटल वोटिंग हुई है लेकिन वो भी आ गए हैं अगर दोनों को कंपेर करें तो फिर वो लोग ऐसे ठीक आपकी बात में माल लेता हूं चलिए ठ इस तरह से मजरी जी यूश पूरे मामले को देखें तो आपके लोग नहीं बैठे हैं शायद्या बैठे हैं आपकी लोग भी तैनाती कर रहे हैं तो मजरी जी फिर तो सबाल बनता ही नहीं यह पिर कॉंग्रेस से पूछने का जी मजरी जी दोनों ही प्रमुखदल के प्रत्यक्षी अपने समर्थवों को ठीक ज़ा दूँद जी मजरी जी को बोलने का मौका देने निवेदन है अनिथा फिर वो कलेश हो जाएगा जी मजरी जी आपकी अवाज नहीं आप रही है मजरी जी, निवेदन है ठोड़ा सा टेक्निकल नहीं होगी, जी जी इस वरकिंग, जी जी ये वारी है आपकी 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 अपाने बाती में हमें इसकर निपग से चिला हो विपर्शनाने है और बहुती शांची तुम तरीके से मध्य पर के साथ इमानदारी के साथ साथ ताम करेगा और भाहिर मही बात अगर ये इवीम पड जो आप उठा रहे हैं तो इवीम के उपर वहां करनाटक में सवाल ने उठा ज़ा जिए जब हमाचल पर सवाल ने उठाते हैं जग उनकी सरकार बन जाती है अभी इनको पहीमा कहीमें इनको इतना तर्माटक में क्यों हैं में तर्माटक में करने तो वही में इंसे इसमें चाहते हूं कि आद दो तरीके की बास क्यों करते हैं हम भारती है पर मजे जी लोगतांत्रिक विवस्ता पर और आपको स्वरक्षा विवस्ता पर यकीन है तो फिर आपने अपने लोग को बढ़ा रखेंगे अब अब आपको बता दू चत्यस गड़ में पूरी पार्टी आपकी बैठी होई है रखवाली कर रहे है तो निर्वाचे चुनाव आयोग वहां पर भी चत्यस गड़का नहीं है बाकि स्याइर पीए पो सेंट्रल की जो एजन्सिया लगी वो भी छत्यस गड़की नहीं सिर्फ लास्ट लियार पुलिस की वहां के जरूर अंडर कंट्रॉल में है तो देखे कर्या वहां प्रशा है यह है कि हम भी उंगली उठा नहीं सकते कर कॉंग्रेस पगर वो भी बैठें तो मंदे यह नहीं कह सकते कि इने विश्वास नहीं है कि गार्ड बिठा दियां लोग बैठे हुए बरुसा नहीं है ऐसा कह रहे है और मजरी जी यह कॉंग्रेस प्रशा है और मजरी जी यह कॉंग्रेस नहीं है सिर्फ जो कह रहे है कि इवेम में दिक्कत है इवेम से मत कराओ इवेम है को चुकि यह आपको छोड़के बाकि जितनी भी पक्षी पार्टियां है चोटी मोटी बड़ी लंबी जितनी भी है चाहिस्थानी हो जैसे भी है वो सब यह कहरें भई से नहीं होना चाहिए ठीक ठाक नहीं है बीजेपी इसमें कहीं अगर्वर जाला करते हैं लिए जहां तक मैं आपको जानते हैं आपको जानते हैं जब कॉंग्रेस को जिक्टा तो छोटी मोटी पार्टियों को दिक्टात होनी है कि उनका तो कोई वजूर ही नहीं हो पहले हैं पहले हैं आपको जानते हैं मैं अच्छा जी इस तरह से देखें आपको जानते हैं ठीक है चली माल लेते हैं सर वरिश्पत कासर मैं आपके सरा पास आना चाहूंगा अजय जी इस तरह से देखें जाएं दोनों ही पार्टियां कहें जरूर रही है कि हमें मतलब नहीं है लोगता अंदर पर भरोसा नहीं है पर एक्षुली मायने में देखा जाए तो दोनों में से किसी को भरोसा नहीं सब अपने अपनी एक दाइरे में रहके चीजे करना चाहते हैं लेकिन यह जो परंपरा जो परिपार्थी शुरू की गई है इन पार्टियों के द्वारा आने वाले भविश्व में थोड़ा सा भा दूसरी बात है कि इस्तेमान होते हैं इस देश में पत्चीस साल हो चुकी है जहां तक मुझे आदे कि नाइंटी एट या नाइन की आसपास पास पहली बार इवें का रहती हो किया तब लाजिक तोर पर कुछ निर्वाजम क्षेतरों में और उसके बार दीरे इसको बढ़ हो चुकी होती है मैं यह नहीं कह रहा हूं कि 101 परसेंट जएफ है या स्रक्षित है लेकिन इसमें गड़बड़ियों की सम्माना नियुंतम है चोटा मटा कहीं कुछ होता होगा तो नहीं कह सकते और प्रमानी है कि सकता है बदल रही है सरकार बदल रही है और जनादेश अल कि दुनिया आगे बड़ रही ठीक है चोटे देशों जहां जन्सक्या काम हो चुनाव जो है वो आराम से होते रहते हैं तो भारत जैसे देश में जहां पर कडिब सब्सक्राइब जाता है तो वहां पर अगर हम टेक्नोलोजी की मिदब दे रहे तो बराई नहीं है वाज़ की तारीक में इस तरही गड़बडियां देश पर केवल एक राजी में हो रही है और वह प्रस्टेम बंगाल जबकि इसके लिए किसी दमाने बियार यूपी हर्याना सबसे लादा पतना हम थे लेकिन आप गड़बडियों की संक्यां वहां लगबग नूंता पहुचकी है तो ऐसा नहीं है और निर्वाचन आयव सथी पर बार बात वी हमारी तो अधिकार ने भी का जिस पर गड़बड़ी की सम्माना 99 बरसें नहीं है जोड़ी बहुत अगर कहीं कुछ हो भी सकता होगा तो उससे को चुना पड़े नहीं बड़ता तो सवाल है कि जितने बड़े अधिकार नहीं करते हैं जिस तरह से देखा जाए पहले तो फिछले परिणाम देखला कर एविम के बात थी तो भाही थोड़ा बहुत अंतर करते इतना नहीं करते कि मूह दिखाने लाइक नहीं बड़े बड़े इस तरह से अंतर यह ऐसास दिलाता है कि एविम इतनी आप आरूप लगाते रहें सबाली खड़ा होता है कि जैसे कि अभी जैसे आपने बाला खाट वाला मुद्दा उठाया उसमें आप जानते हैं कि वो सिर्फ गलत फहमी थी क्योंकि दिमाक में वही भरा हुआ है इतनी जादा तरीके से कि वहां पर उन्होंने जिसने यह कार उसी ने बाद में एकसेप्ट किया कि हाँ यह भूल चुक हुई है हाँ यह चीज का मुझे पता नहीं था हाला कि कलेक्टर ने पूरे साइन बाइन जिन लोगों के हुए थे वो परची दिखाई थी तो ऐसा नहीं लगता कि ज्यादा बहम भरा हुआ है तो हम लोग प्रच अगर आप तो केवल इंपडर करते रहे कि जब बड़ी हो जाएगी किसी मोड पर आया तो मैं उचीती समझता हूं कमला ची किस परस्ट निर्दे से कि आप सतर करहें तो सतर करहें और कांग्रेस पूरी तरह सतर कता से है और सतर कता से चुनाव रड़ा है अभी विपक्ष क करते हैं मैं आपको बता जाना चाहता हूं यदि कोई प्रत्याक्षी चुनाव जीती नहीं रहा हूं और उसे पता है कि मैं हार रहा हूं तो ठीकड़ा फोड़ने के जरो इतना इतनी आवश्चक नहीं है मत्यपरदेश में कांग्रेस पार्टी की सरकार बन रही है लेकिन लंबा जो अंतराल मत्यपरदेश में रही है जिसा अभी आपने कुछ सवर पहले का था कि हमारी विवस्था इतनी सचे तक नहीं हुए और हम इतनी विचार सीर्व नहीं हुए कि अन्य राजजी के चुनाव के परिड़ाम का प्रवाव राजस्तान में नहीं हो या उसका परिणाम का प्रवाव तेलंगा ना में नहीं हो एसी सोच अभी हमारे पास नहीं अगर इसा होता हम 17 तारीक के दिन अपने परिणाम पूरे देश के सामने योगें जी यह चुनाव निरवायचन आयोग विचारा कितना पसीना बहार आप भी देख रहें यह तो हम लोग अप हमारे सामने सबसे बड़ी जो संसे है हमारी जो विसंगती है मतलब राजनितिक सोच से उपर उठकाई तो हम देखना कि यह हमारी चुनाव प्रक्रिया जो है यह क्या है कि अगर प्रसार्शनिक एजनसी के सुरूप के माध्याव से संचालित होती है हमारे इस पेसान कोई क यह कि अगर निर्वाचल को द्राता हो दूसरा इसकी अंदर जो सबसे महत्मुर्य काई होती दिए वोगती यह विए और इवियं के इससार पे की जो सुझछा होती हो जहां से संचालित होती हो जिनकी मानेटरिंग मेरती है मैं इस चित उन्मारे सब मारे जो है पासाच नि और इदाहकिदा गल्ती वाली बात जहां तक है तो यह तक निकी गल्ती है तकनी कि तुलूटी हो जाना वह प्री मजुरी जेन जिस तरह से कही जड़े ऐसे जया इनके नितपृतिपक्ष घृबिन इस जी आरोप लगा आया रहें वेलिट पेपर होगाई कहीं जगे उनने कई जगों के नाम मिली और कहीं जगे ऐसी तुर्टियां देखने को मिलें तो हो सकता कहीं जगे अपवा थी कहीं जगे थोड़ी सी को मिली जगे अपवा थी कि तुर्टियां जगे चाहिए। तुर्टियां देखने को सकती है। लेकिल आप तुर्टियां चिनाओ यार चीजिए, यह जिए अजय में बना रहा कि बुरी पेटी जीमा जा जाए हो जाती थी, गूट्स करीं हो जाती है। कि गूत के उपर एक जफी जयता था और एक मंजी को अधिक पेपर पर फिदी पुदी को आणिवनी में कि फिदी नियुक्त करते रेते हैं, तो मैं नहीं समझते हूं कि हमने चुनार में और आज सी चुला गयां जाज में जमी आत्मान का फाख है। मंजी जी थोड़ा सा समय कमें, तो बहुत ही मिश्पक्षटा के साथ पड़ियें किशी भी संकेके कोई अनुस्ता होती ही, बहुत है, उस सब कर कारवाई भी हो रहेंगी तो तरफ कारवई हो रहेंगे, तो आगी दें साथ है जिस तरह से देखे बीजेपी आपने ये चबी बना ली है बन गई है कि आद घंटे के लिए लाइट ये टेकनिकल फॉल्ट आ जाता है तो ये लोग समस्ते पेटियां गाइब हो गई सब्सक्राइब है या फिर बेवजय का है या फिर डरना लाजमी है संचिप में सब्सक्राइब है और यह क्यों आज से नहीं हुआ है आज से दस साल 15 साल पहले यह सवाल वीजेवी ने उठाया था और वीजेवी प्रवक्तार नर्सिंग राव उन्हें तबागा दस पर ना न हो की चाहिसरी ने उस सब्सक्राइर और गांजे के उस इसर शची सुएब लिककोति सब्सक्राइब ना करें यह प्रकाइब्यो Dion मिलाव म дов Gilms kundraangen को श्री प्रखल रही है वम लिए similarly पन्जाम चुण अंदी अपने आपने खारी हो जाता है, प्लस माना इस इक्वल टो जीरो, ठीक है सर, चले इस डिवेट में फिलाल इतना ही, आपका गंदु जी, अमधरी जैन ची और अजय जी, तिन लोग का बहुत हो शुक्रिया इस परचचा में शामिर होने के लिए, तो जिस तरह से यहरे डारी कर रहे हैं, इस ठंड में भी, लेकिन देखने वाली बात ही हो, कि यह वाकई इनकी जो महनत है, वो रंग लाती है या नहीं, मुझे दीजी अजासत, नमस्कार